नमस्कार दोस्तों, साहित्ती की ओर में आज की कहानी है चित्रा मुद्गल जी द्वारा लिखी गई कहानी दुलहिन पसीने से नहाए हुए वह जेट के तपते सन्नाटे को दरबाजे पर छोड़ देहरी लांगने को ही हुआ की एकाय ठिठाग गया किसी के तीखे तीखे स्वर करेरे करेरे से खिच रहे सुनाई दिये लगा की भीतर मत्ती उन्थाहट कलेजे समेत बाहर आ जाना चाहती है लेकिन मुह तक आते आते पनियाती पलट पड़ती है कौन हो सकता है? अनी? अनी ही होगी शाय सुबह कॉलेज के लिए तैयार होते समय उसने भूनी का बांधी थी लोग भुगतो आट-दस दिन उपर हो रहे हैं अब विश्वास से भर कर उसने अनी की ओर देखा था तुम्हें गलत फहमी हो रही है यकीन करो कैसे? कहीं तारीक तो गड़बर नहीं कर रही? पंदरा से पंदरा महीना हो गया की नहीं? आज 28 है फिर मुझे तो हर बार पास दिन पहले ही हम तो पूरी साबदानी बरतते हैं वो परेशान हो आया फाल तु बात मत करो सब था? कितना मना किया? पर माने? अपने आपको बहुत बड़ा पहुचा हुआ जानका समझते हो कुछ नहीं होगा ये दिन बड़े सुरक्षित होते हैं अब अरे नहीं सब ठीक होगा उसे आस्वस्त करने के बहाने उसने स्वें आस्वस्त होना चाहा कुछ रोज और रास्ता देख लो सोच लेना कोई बात है ही तो देरी करना उचित नहीं होगा न कॉलिज से लोट कर बात करता हूँ कहते हुए वह तक परता से सीड़ियां उतर गया था उसका अनमान सही निकला वह नहान घर की और बढ़ा कराहता हुआ स्वर स्पष्ट होने लगा तबियत बेहत बिगडी हुई है और पूरा घर है की चिराया हुआ पड़ा है ठंधा कोना ढून ढान कर सब आराम से लंबी ताने सो रहे होंगे आब आज कानों में पड़ी भी होगी तो उन्हें क्या मतलब किसी को किसी की फिकर नहीं इस घर में अम्मा को तो बहुँँँ से वैसे भी लगाव नहीं दिखता बस रात दिन आजी की सेवा सुसुष्वा में जूटी रहती है जब से आजी का हगना मूतना खटिया पर चल रहा है वे अनि दायत्यों से निरलिब्ध हो गई है नहान घर के निकट पहुँचकर वह अनि को लगभग पुकारने ही बाला हुआ कि देर तक अम्मा को नहान पर बैठी देख सकते में आ गया अम्मा की डिगहाई धोती का पला नहान की उगडिवी फर्स पर सिम्टे जमे पानी में बेतरह लिथर रहा था हमेशा घूंगट में छिपे रहने बाले उनके अंगूल भर खिचली बाल रिबन बंधी चुटिया में गर्दन के नीचे जुकने और फिर उठने के प्रक्रिया में उठ बैठ रहे थे बेहाल सी वे थूख थूख करती मूग की पन्याहत थूख रही थी उसे जैसे बिजली का तार छूग गया वह एक दम से पल्टा दिमाग में द्वंध की हाथा पाई होने लगी कहीं दूसरा ख्याल पुकता ही नहीं हुआ हो सकता है अम्मा गर्मी खा गई हो या खाने पीने में गड़बड हो गई हो हैजा भी तो बुरी तरह फैला हुआ है आजकल इस इलाके में अम्मा का धाई साल पुराना स्वरोप उसकी आखों के आगे नाचने लगा शन्नो का अस्तित्यु समेटे उनका पेट डबल रोटी सा फूल आया था उसे अम्मा चलती हुई नहीं लुढकती हुई महसूस होती ठमके कदमों ने उनकी बेडोलियत की रही सही कसर भी पूरी कर दी थी उन पर जब-जब निगाह पड़ती वह शर्म और संखोश से सिकुडने लगता सामने पड़ जाती तो उसकी पूरी कोशिश होती कि वह कन्नी काटकर निकल जाए वे रोख ही लेती और कुछ कहने को होती तो वह हुँहा करने में भी अजीब दिक्कत महसूस करता दृष्टी कभी अलगनी पर फैले फरफडाते कपड़ों पर जूलने लगती या खमसारों के प्लास्टर ज़रे गोल खमभों से लिपट जाती उन दोनों के मद्धी मौजूदा हालत को लेकर तनाव की शुरुवात की खुलम खुला अभिवक्ती का वह पहला दें था जब पहली मर्तवा उसने अपना बिरोध अम्मा पर यू जाहिर किया कि तनख्वा मिलते ही घर के हिस्से की किस्त उसने अनी के हाथों उनके पास बेजबाई कुरुद अम्मा ने नोट उठा कर अनी के मुँँपर दे मारे घबराई हुई अनी ने अपनी इस्तिती स्पष्ट की थी उन्होंने दिये मैंने आपको लाकर दे दिये मैं बीज में कहां आती हूँ उपर बैठे हैं चल कर बात कर लीजिए न लेने हो तो उन्हें ही रुपे लोटा दीजिए लेकिन अम्मा ने उसकी एक न सुनी चीख चीख कर पूरा घर सिर पर उठा लिया था अब कहने सुनने को बाकी ही क्या रह गया है जूते लगाने भर की कसर रह गई है सो वह भी ज़ाती जुडा ले आकर अम्मा के बैभार से आहत अनी आवेश से कापती हुई कमरे में घुसी और पलंक पर ढेर हो फूट फूट कर रोने लगी उसने सारा प्रकरण सुन लिया था बे बज़े ही अनी प्रताड़ी थुई थी मनाने के लिए आगे बढ़ात हुआ तमक कर हाथ जटकते हुए बोली छूने की कोशिश की तो अटारी से नीचे कूच जाओंगी मा बेटे के नाटक से मुझे क्या सरोकार जो कुछ कहना सुनना है खुद हिम्मत क्यों नहीं करते मेरी भजीहत क्यों करवाते हो आगे से मुझे बीज में धकेला तो मुझे से बुरा कोई नहीं होगा उपर अपने कमरे में पहुँच कर देखा अनी कोहनी आखों पर रखे चित सो रही थी दाहनी बाह से शन्नो को बगल में सिम्टाए हुए बदरिया के बच्चे सी चिप्टी पड़ी अबोध शन्नो की समीज का घेर और घुंगराले बालों के बेतरती जल्ले टेबल फैन की तपती तेज हवा में फड़ फड़ा रहे थी गहरे कथाई रंग की जालर वाली कच्छी कमर से कुछ नीचे जुकी हुई उसके गोल मटोल वजूद को मासूमियत से सराबोर कर रही थी जमना पारिम बड़ी भावी जब तब ठिठोली करती हैं कुछ भी कहो लाला या पेट पोछन हुबहु गई तो तुम पे ही है पुतलियों का भूरा रंग तक नहीं छोड़ा कई बार मन हो आया कि सोती वी शन्नो की पलके उठा पुतलियों का रंग देखे क्या वाकई उसकी पुतलियां भूरी हैं हुबहु उसी सी एक किलक्ती ललत तुरागरह को पीछे धकेल उससे विद्रोह कर सिर उठा लेती कि उसकी रिबन बधी नन्ही नन्ही चुटियों को पकड़ कर वो जग छोड़ते गालों पर चुटकी भर ले नहीं हथेलियों पर चिर्रो मिर्रो बुला कर कांख में गुद्गुदा दे रक्तिम कानों की लबों को जी भर कर चूम ले लेकिन पता नहीं क्यों अचानक शन्नो सूनी में परिवर्तित हो जाती और उसकी लालसा को सहसा अम्मा का डबल रोटी सा फूला पेट ठक लेता शन्नो की ओर बढ़े हुए हाथ उसे चूने से पहले ही ठिठक जाते एक अवश तिल मिलाहट उस पर तारी होने लगती और शुब्ध हो वह अपने उपर सैक्रो रक्षसी अठासो का उफास अचानक भसक रही चत्सा मरमराया हुआ महसूस करता उसे लगता कि कभी आवेश वस हाथ सन्नो की ओर बढ़ी गए तो उंगलियों में नन्ही देह की दुधाई सुगंध नहीं एक जहरीली लिसली साहत चिपक जाएगी जो धीरे धीरे उसकी पूरी दे को कुकुर खास से भर देगी छा भाई बहनों में वह सबसे छोटा था अब नहीं रहा शन्नो ने उसे इस एकाधिकार से वन्चिर कर दिया उसे अच्छी तरह याद है वह आठेक साल का रहा होगा जब काकी को कुश्पा हुई थी बचपन की धुन्नो सौर के मुहारे खड़े खड़े वह उस गोल मटोल गुडिया को चार-पांच रोज अककसर गौर से लगातार देखता रहा था और उसे गोद में खिलाने को व्यग्र हो उठा था सभी ने उसे डरा धमका रखा था किन ना तो वह सौर के भीतर ही गुशे और ना ही बच्चे को चुए किन्तु एक दोफर जब सभी अपने अपने ठोर ठिकाने पड़े सुस्ता रहे थे और धुन्नू को बगल में लिटाए काकी भी जबकिया भर रही थी वह पट से सौर में घुश गया और बंदर की भाती धुन्नू को गोद में उठा दुछती में जाचिपा धुन्नू नरोती तो वह बड़ी देर तक उसकी चुम्निया लेता रहता और उसके छोटे छोटे रुई के फाहों से नरम गुलावी पैरों को अपने गालों से रगड़ता रहता पकड़े जाने पर बड़ी बुवा ने धुन्नू को उसकी गोद से छीन उसकी हिमाकत पर बेरहमी से तड़ातर गाल चटका दिये थे अम्मा ने आगे बढ़कर उसे छुड़ा लिया था बड़ी देर तक वह उनसे लिप्टा हिच्किया भड़ता रहा उसकी समझ में नहीं आया कि यह कौन सी रीत है कि एक बच्चा सामने लेटा हुआ है और उसे छुआ नहीं जा सकता खिलाया नहीं जा सकता उसने अम्मा से सवाल किया था काकी बच्या कहां से लाई बाजार से खरीद कर तो तुम भी मुझे एक धुन्नू खरीद दो मैं काकी की धुन्नू को कभी हाथ नहीं लगाऊंगा उसने रोश से भर कर कहा ठीक है लाध होंगी जरा पैसे जोड लू खूब लगते हैं अम्मा ने उसे बहलाया मगर कुछी दिनों बाद वो अपनी जित भूल कर मस्त हो गया फिर धुन्नू सौर से बाहर आ गई और उसे नचुने की सारी वर्जनाएं तूट गई वर्षों बाद जब नितांत अपनी धुन्नू की कामना का बाल सुलब हट बास्तविक्ता में अंकूरित होने लगा तो इस उम्मर में छोटी बहन पाने की कलपना मातर से वह लजजित हो था सबसे बड़ी जिज्जी चार बच्चों की मा थी जो अपनी बड़ी बेटी रंजना के हाथ चार साल पहले पीले कर चुकी थी रंजना से छोटे उमेश की सादी उसी साल हुई जिस साल उसका दिलक चड़ा तब ही जिज्जी उसके व्याह में नहीं आ पाई बड़े और मजले भईया के बच्चे कॉलेज जाने लगे गीता और सुस्मा क्रमसा एक और दो बच्चों की माएं बन गई खुद उसकी शादी का चोथा साल चल रहा है बच्चे नहीं हुए तो सिर्फ इसी बजह से कि उसने और अनी ने फिलहाल चाहे नहीं शादी की पहली रात को ही उन्होंने तैक कर डाला कि जब तक वो अपनी थिसिस पूरी कर ताखिल नहीं कर देता और किसी डिग्री कॉलेज के प्राध्यापक नहीं बन जाता वे संतान के विशय में कताई नहीं सोचेंगे भूले भटके कहीं कुछ गड़बड हो ही गई तो सफाई कर बालेंगे आगे नहीं हुए तो अनी ने संसे प्रकट किया अना थालाई से गोध ले लेंगे तब अनी केवल मैट्रिक पास थी और वह उसे आगे पढ़ाने का इच्छुप था शादी के बाद उसने फर्स्ट इयर की परिक्षा में अनी को प्राइवेट केंडिडेट के रोप में बिढ़वाया पढ़ने में भी उसकी भर्सक सहायता की नतीशतन सारी घरेलू अर्चनों और बंधनों के बापजूद वह पास हो गई फिर तो वह उत्सा से भर गई और स्वेंग परिश्रम करने पर उतर आई कस्वई सपनों के दैरों में महासागर का विस्ताज जड़े जमाने लगा इंटर भी हो गया अब बीए की तैयारी हो रही है एक अम्मा है ना कुछ सोचना चाहती है ना समझना दकिया नूस बच्चा पैदा करने की मशीन दूसरों की भावनाव की कदर करना उन्हें आता ही नहीं उपर से फूहर ठिठोलियों में रस लेती और आनंदित होती उनके भीतर की बे लिहाज बेशर्म इस्त्री सामने जवान बेटा खटिया पर बैठा हो तब भी संकोच ना करना कोई लिहाज करती तो नाउन काकी को न जिड़क देती आजी को न इशारा कर देती वे आंगन में दुपके सर्दियों के दिन थे मास पिंट के रूप में आकार लेती शन्नों के दिन गुनगुना घाम था खटिया पर आराम से वह शोट से सम्मंधित संदर पुस्तक पढ़ने में लीन घाम सेक रहा था कि सहसा नाउन काकी की पार्खी चुहल ने उसकी तनमेता भंग की अई दुलिन तुम्हु कुछ है का? नाउन काकी ने बड़े फूहर तरीके से अनी के पेट पर हाथ फिराते हुए सप्रश्ण उसे देखा प्रत्युत्तर में शर्म से दोहरी होती हुई अनी बगैर जवाब दिये ही भीतर भाग ली इस अशालीन चुहलबाजी के चलते उसके कान तब आये नजरों को जबरदस्ती किताब में अटकाहे रखना मुश्किल महसूस हुआ परन्तु एकाएक उट भी नहीं पाया घाम सेकना बड़ा भला लग रहा था तभी नाउन काकी का दूसरा जुमला उसे चौकाता पहार से नीचे धकिल गया बधाई हो जिया सास बहुरिया का जापा एकैस सौर में निपटी जाई फिर उसकी और कटाक्ष कर हसी हम तो तुमसे नेग में नैलून की दूई सारी लेवे छोटू एक मिहरिया के एक महतारी के अंटी कसे रहियो छिनार वही से नेगनिगार की बातें काहे करत है अरे देले के बारी अबे तो हम जिन्दा बैठी हन यही देहरी की पुर्खिन आजी की पोपली हिनहिनाती आवाज से उत्साह छल छलाया पोता पर पोता साथ होई तो तेह का बनासी पहिरे बे एक बात बता भिखवा के महतारी छोटू की बहुरिया के सची कुछो है का जवाब अम्मा ने दिया पट्रे पर बैठी वे कदू कस पर गिया कस रही थी मोरी नाउन काकी के बातें कुछ नहीं है वहके और आखे मिचका कर हसने लगी थी जूठी फूरी लगावा करती है चलो जूठी फूरी ही सही तुम अपनी कहो तुहार कौन महिना है दुलहिन नाउन काकी ने अम्मा से सच्चाई जाननी चाही तीसरा जवाब आजी ने दिया छोटू के पीठ भागमान है फिर खुखु खुखु खासने लगी खासी हलकी हुई तो उत्सा से भरी बोली उत्रत बैसात तक जाई कैदुलहिन बैठना दूभर हो उठा अम्मा ने उसके लिए चूले पर चाई चढ़ा रखी थी सुबह आंगन में घाम सेकना और लगाता चार पांच कप चाई पीना ही चूटी की सुबह का उसका प्रिये कारिक्रम होता उसे उठके चाता देख अम्मा ने पीछे से आवाज लगाई जबाब उसने नाउन काकी को दिया चाई उपर भीजवादो काकी एका एक लगा कि अम्मा किसी फूले पेट वाली सुवरिया के काया में प्रविष्ठ हो गई है और सुवरिया अपनी थुल्थुल देह हिलाती मैले की ढोड़ियों भी और बढ़ रही है घिनाकर किताव उसने पलट कर परे रख दी पढ़ नहीं पा रहा पढ़ भी नहीं सकता बस पैरों पर रजाई डाले लेटे लेटे च्छत की धनिया घूरता हुआ सोचता रहा कि आखिर इस अधेर उम्र में अम्मा को यह क्या सूची बुढ़ा बुढ़ाओ शर्म हया घोट कर पी गए उसी रात उसने अनी से कहा एक काम करो तुम अम्मा को समझाती क्यों नहीं क्या समझाओं यही की वह कह नहीं पा रहा था इस संदर में किसी भी तरह की बातचीत उसे असमंजस में डाल रही थी यानी तुम तो उटके भाग आई आजी बता रही थी कि अम्मा को तीसरा महीना चल रहा है उसने अपने तात्परी की भूमी का बांधी सब के सामने बात आएगी तो लोग बाग क्या सोचेंगे कि उधर बच्चों के बच्चे हो रहे हैं इधर अधेर मा बिया रही है छी उचित यही होगा कि अम्मा खौरन सफाई करवा ले बस एक दिन का तो काम है खर्चा भी जादा नहीं लगेगा मैं दे दूँगा तकलीप कुछ होती नहीं किसी को भनक भी नहीं लगेगी वह सारी बातें सारी घुम्रन एकी सांस में कह गया स्वेंग पर अचंभा भी हुआ कि यही सब कहने की खातिर वह पूरे दिन मानसिक तनाव जेलता चटपटाता अनी से कहने की हिम्मत संजोता रहा था भला मैं किस मूँ से उनसे ऐसी बाते करूँ अनी ने संकोच से भर कर कहा अपनी महतारी को जानते नहीं तुम्हारी हिचक सही है मगर उनसे कहना भी तो जरूरी है अनी ने एक सुझाओ दिया जो जिजक तुम्हारे आडे आ रही है वही मुझे भी पस्त कर रही है देखो जिजी से उनकी पटरी बैठती है तुम उनसे ही आगरह क्यों नहीं करते कि वे अम्मा को इस बाबत समझाए वही इस घर में अम्मा से कुछ कहने की हिम्मत कर सकती है उसे अनी का सुझाओ दुरूस्त लगा सीडियों पर ही था कि उत्तेजित अनी ने उससे फोरण कमरे में पहुँचने का इशारा किया और उसके भीतर आते ही किबार भिराकर उसने एक सांस में सारी घटना जियों की त्यों कह सुनाई थी गनीमत समझो की तुम सामने नहीं पड़े वरना अम्मा ने रोचीख कर घर सिर पर उठा लिया था अरे वही दहीजार कैर हिम्मत कैसे पड़ी रहे बेटवा बेटार तो सब भगवान का परसाध होत है नहीं तो मनई तरसी जात है देवी देखता मनावत है कथा भागवत सुनत है तोना टोट का कराबत है तो ने उपे अलाद नसीब नहीं होती और फिर अब आतो जिया बैठी है छाह धरे हमरे तीज त्योहार करे बाली नेग नियो छाबर धरे बाली पैता करी रहीन है तो का इन लठ लुम्रन के भरो से जिनका अपनी महरिन के चूतर चाटे से फुर्सत नहीं मिलती बड़ी जिजी की जो दुरगती की अम्मा ने तौबा भैबीत अनी ने आखे निकाल कर कानों को हाथ लगाया अभी तक अम्मा अपनी कोठरी की कुंडी चड़ाए भूकी प्यासी भीतर बंध है हमारे लिए एक चेताबनी है कि उससे कह दो कि जो तो उससे इस घर में सीधे सीधे रहना है तो रहे नहीं तो अपनी माई अनी को लेकर कहीं अलग ठोड ठिकाना कर ले भाड में जाए चुब्ध हो वह भुनाया और दो-चार पिल्ले पैदा कर ले मेरी बला से बुड़ी घुड़ी लाल लगाम अम्मा की अलग हो जाने की धमकी पर उसे याद आया की शुरुवात में अनी को इस घर में तमाम आसुविधाय महसूस हुई थी नहान घर पर किवार नहीं थे टटी के लिए रोज तड़के उसे लोटा लेकर खेतों में जाना पड़ता था लोटकर बिसूरती लड़ती की यूँ खुले में सरे आम नहाना कब तक संभव है नहीं हो सकता निरुपाय दर्वाजे की आर बनाने के लिए वह एक भारी भरकम खटिया खड़ी कर खुले हिस्से को ढख देती और उस पर चादर या धोती पसार देती ताकि निसंकोच होकर नहा सके उसकी इस हरकत पर सभी मुखौल उड़ाते टीका टिपनी करते की परदे पड़े हुए हैं इलाहवाद वाली बेगम साहब नहा रही हैं एकाद बार उसकी परेशानियों में खुद को रख कर सोचा तो वे उसे वाजिब भी लगी और यह भी लगा कि पती होने के नाते अनिकी तकलीपे नजर अंदाज करना गैर जिम्मेदाराना हरकत होगी मगर सभी तो उनी परिस्थितियों में रहकर कुजर कर रहे हैं इस तर्क ने उसे सदैव सहियत रखा यू तो वह भगवन्त नगर में अपने कॉलेज के आसपास एक या दो कमरे का अच्छा मकान कभी भी ले सकता है और आने जाने की लंबी भागा दोड़ी से भी बच सकता है मगर इन कारणों और सुविधाओं के चलते अम्मा से अलग होने की कलपना भी उसे असहिय प्रतीत होती यही सोचता कि जब तक कोई अन्यबाधिता उत्पन नहीं होती वह अम्मा के पास रह लिए विश्विध्याले में पहुँचने की जद्दो जहत्तो जारी ही है वहाँ न्यूक्ती होते ही बाहर रहना उसकी मजबूरी हो जाएगी तब ये तकलीफें खुद ही खत्म हो जाएगी बाद में कोई असिष्ट कदम न उठाकर उसने इतना ही किया कि घर के माहल से कन्नी काट स्वेंग को अटारी वाले कमरे तक सीमीत कर लिया शन्नो पैदा हुई उसे पता भर चला अम्मा अस्वस्थ हुई भरतिपूर के डॉक्टर सिंग उन्हें देखने आए अम्मा ठीक हो चली वह शोद के सिलसिले को लेकर अधिक ब्यस्थ बना रहा अनी शन्नो को कभी कभार कमरे में साधिकार ले आती बाब जूद उसकी अनिच्छा के मगर कलेश से बचने के लिए वह उदासिंता ओड़े रहता वैसे भी जब वह पढ़ रहा होता ये लिखने लिखाने में ब्यस्थ होता अनी शन्नो को कदापी उपर न लाती दरसल वह अनी को शन्नो से कुछ अधिकी जुड़ता हुआ महसूस कर रहा था लेकिन इस बात सले गड़बंधन के निरंतर सुद्रिट होते जाने के पीछे वह अपनी ब्यस्ता को ही कारण मानता ऐसा मानने से ही उसे तसल्ली मिलती हाला कि कई दफे वह अपने आपसे तर्क वितर्क करता कि आखिर वह अपनी कुढ़न शन्नों पर क्यों निकालता है उस मासून का भला क्या दोश मगर पता नहीं क्यों वह अब तक उस अनिच्छित इस्तिती से उबर नहीं पाया शन्नों को देखते ही उसके दिमाग की नसे तम-तमाने लगती उसे लगता कि उसका कूरा घर अनपड गमारों और जड़ों कमीनों और औविवेकियों का अड़ा है जिसमें उसके जैसे सिच्छित का कोई अस्थान नहीं याद हुआई सहकर्मी शर्मा की शन्नों के जन्न पर दी गई बधाई कोशिश करके भी वह अपने गुस्से पर नियंत्रन नहीं रख पाया था शर्मा का फूहर मजाक उसे भीतर तक छलनी कर गया यार मान गए तेरे दद्दा को हमें तो इस उम्र में जड़ी बूटी लेनी पड़ेगी पर सच्ची बताना यार मजा आ जाता होगा नहीं उपर तुम लोग लगे रहते होगे और नीचे बूढ़ा बूढ़ाओ तुम छिछोरे उसने आबेश से कापते हुए शर्मा का कॉलर दबोच लिया दांत किट-किटा कर अभधर हो बोला पूछ देख तेरे अमा बपा कोई जड़ी पूटी लेते हैं कि नहीं उसी च्छन उसे आभास हुआ कि वह मानसिक रूप से बदमिजाज असिस्ट और अधीर हो उठा है वह अंदरूनी तोर पर बीमार है और उपरी तोर पर ठहरा संयत दोनों ही स्थितियां असहज और खतरनाक हैं यह सही है कि निजी तोर पर वह बड़ा अनुसासन बर्द दिखता है लेकिन भीतर ही भीतर अंतर द्वन में उलजा सोचता रहता कि आखिर घर में तो और भी लोग हैं उन्हें इस घटना ने किसी भी रूप में क्यों नहीं कचोटा क्यों वे इस प्रकरन को लेकर अटपटा महसूस नहीं करते अब तो वह घर में अपने आपको इतना गैर और अनुप्यूक्त अनुभव करने लगा है कि कभी कभी उसे लगता है कि वह वहां बना हुआ क्यों है शायद अब भी वह सारी खिनता और आसहमती के बाब्यूद अम्मा से कट नहीं पाया भले ही वह अर्षे से अम्मा से नहीं बोलता चालता मगर अनि से वह उनके विषय में जरूर पूस्ता पासता रहता है सीधे सीधे वह भी नहीं घुमा फिरा कर वह पहले आजी की त़्यद के बारे में पूस्ता, फिर दद्दा की, फिर बड़े भईया की, फिर पुड़ी, किन्नी, हरीश, काकी, भाभी की। इनी रिस्तों को फलांकते हुए वह आहिस्ता से अम्मा पर आ जाता। अब भी कॉलेज से लोड़कर वह सीधा उपर जाने लगता तो यह ख्याल उसे उदास कर देता कि पहले वह नीचे आंगन में ठैरता था। अम्मा से सिर्फ उन्ही के हाथों की चाय पीता। वे कभी किसी काम में उलजी भी होती और किसी बहू या लड़की को आदेश दे देती कि चाय का पानी चूले पर चड़ा दे तो वह बिगड उठता। जोर सोर से एलान कर देता कि वह उस चाय को कतई हाथ नहीं लगाएगा। अनी अक्सर उसके अमाश पने का उफास उडाती। खिचाई करती कि अब तक वह बच्छरे सा अपनी अम्मा के थन में मुह मारने को ललकता रहता है। बरसों हो गए जोल वाली उनकी खटिया में उनसे सट कर लेते। उनके थुल्थुल पेट में मुह से बुड़बुर किये चौके में खाना खाए। उनसे पैसे मागे। कैसे जटक देती। जा अपनी महरिया से ले। कारू का खजाना करा है हमरे लगे। दिल का कितना मजबूत हो गया है वह। मजबूत या धीठी शायद। आज नहान घर के भीतर अम्मा हाल बेहाल जिस तरह उकला रही थी। पिछले दिन होते तो वह चिंतित सा पलट पड़ता। दोड कर उनके कंधे पकड़ लेता। पानी से लोटा भर कुला करवाता, पोस्ता और माथे से सरग्या पल्ला खीच देता। गोद में भर कर उठा लाता। खटिया पर लिटा देता। उपर से टेविल फैन नीचे मंगबा कर ठीक उनके सामने रखबा देता। प्यास महसूस हुई। उठा, तुराही के मुह से गिलास में पानी उडेलने लगा। पानी की कुलकुल से अनी की नीन उच्टी तो वह उठ पैठी। अरे कब आये। खुले हुए बालों को हाथों से मरोर कर जूडे में बांधते हुए उसने पूछा। घंटा भर हो गया। जगाया क्यों नहीं। पलंक से नीचे उतर कर सारी की प्लीट स्ठीक करती हुई वह पुदाई। पता नहीं आजकल क्या हो गया है। ऐसी बिहोशी की नीद आती है। क्या लोगें। चाय पिलबाओ तो तुम्हें एक बढ़िया समाचार दू। पहले ही बता दो वह ठुनकी। बैठ कर बाग करते हैं। चाय ले आओ। अनी सिर पर पल्ला लेती हुई नीचे उतर गई। दिमाग में अम्मा वाला प्रसंग को धा। अनी से पूच शंका निवारन कर ले कि कहीं सच्मुच शन्नो वाली इस्थिती की पुन्रा बिर्टी तो नहीं हो रही। फिर लगा पूच कर क्या होगा। जो होना होगा उसे वह बदल नहीं सकता। पहले ही कौन बदल पाया। आज मूट कुछ हलका है प्रसन भी हाला कि सुबह अनी ने जिस गड़बड का संकेत दिया था उसे ले वह दो भर तक चिंतित रहा फिर इस निश्चे पर पहुँचा कि गड़बड अगर हो ही गई है तो सफाई आधी के चकर में नहीं पड़ेगा यह निर्ने सहस्ता से शायद इसी करन ले पाया कि डॉक्टर मजूमदार का पत्र उसे दो फर से पहले ही कॉलेज में मिल गया था पत्र में उन्होंने सूचित किया कि अगले सत्र में Đ.A.B. कॉलेज में उसके नियुक्ती निश्चित है हलाकि यह उनका पिछले दो वर्सों से दिया जा रहा आस्वासन है मगर अबकी उन्होंने निर्नयात्मक सूचना दी है शोध भी उसने उन्ही के निर्देशन में पूरा किया अगले हफते उन्होंने उसे कानपूर बुलाया है मामली और चारिकताओं की खाना पूरती है तू इस महीने के अंतक वह अपनी थीसिस भी दाखिल कर देगा टंकन का काम लगभग पूरा हो चला है डॉक्टर साहब ने उसकी मेहनत के लिए उसे बधाई और सुबकामनाई भी दी है और सचमुझ यह पत्र पाकर वह बेहत खुश हुआ है मनीमन सोस्ता रहा है यहां से निकल जाएं तो अच्छा है अब मौका स्वतह ही हाथ लग गया कानपूर सतिस से कह भी आएगा अपने आस्पास दो तिन कमडों का एक अच्छा सा मकान निगाह में रखे मित्र की पत्नी का साथ मिलेगा तो अनी को अकेला नहीं लगेगा अनी सुनकर खुशी से चौकेगी इस सोचने उसे रोमान चित किया एक तो वह सोया ही बड़ी देर में था मुह अंधेरे ही रोने पीटने की अचानक उठे शोर ने उसे चौका दिया कुछ पलों बाद घबराई अनी ने उसे चखचुरा उठो उठो ना आजी वह समझ गया अर्शे से बीमार और खटिया पर ही टटी पेशाप करने वाली देह की दुर्गती से चिज़ती आजी को आखिर मुक्ती मिल ही गई अनी रुंधे स्वर में अपनी बर्प हुई हथेलियों को उसके दोनों गालों से चुआती हुई बधवास होती सी बोली मैंने कभी किसी को मरे हुए नहीं देखा डर लग रहा है मुझे डर कैसा बस देह से प्रान ही तो निकलते हैं फिर भी गवराओ नहीं तुम चलो मैं आ रहा हूँ सीडियों पर अभी अधेरा है अरे कमाल है इतना डरने की क्या जरूरत है फिर उसकी अस्थिर्ता और मौके की नजाकत का ख्याल कर वह उट बैठा चलो मैं सीडियों पर खड़ा रहता हूँ तुम नीचे उतर जाओ वह सीडियों के उपर खड़ा हो गया तभी अनी नीचे उतरने को तयार हुई आधी सीडियां उतरते उतरते आनी पल्टी उपर ही मत बैठे रहना सारा घर जुट गया है फौरन नीचे आओ जवाब दिये बगएर वह कमरे में लोट आया आजी को देखकर वह अकसर उनके कष्ट का अनुमान लगा सोस्ता कि इस घिसत-घिसत के जीने से तो बेहतर है कि वह जितनी जल्दी हो कूच कर जाएं हलाकि डाक्टरों ने सलाह दे थी कि उन्हें इलाज के लिए जिला अस्पताल में रखना ज्यादा उचीत होगा अम्मा उन्हें अस्पताल में रखने के विरुद थी अम्मा को लग रहा था कि एक तो आजी लगातार अस्पताल में रह नहीं पाएंगी और उनके बगेर उनकी उची देखवाल संभब नहीं आजी की बत्तर हालत के बाबजुद बिना पस्थ हुए और गिनाये अम्मा दिन भर उनका गूमूत उठाती रहती उनकी खैरियत के गंडे तावीज बनबाती रहती और आजी उनकी अभिलाशाओं का भी कहां कोई अल्ध था छोटी का ब्याह देख ले तो मरे उसकी शादी इसलिए जलती हो गए नन्ने मंजले भाईया को बेटा हो जाए तो मरे साबित्री बड़ी बेटी को बड़ी मानता के बार इकलोता पोता हुआ है उसका मुंडन अपने महादेवन के चोरे पर करवा ले तो मरे घुन्नू का जापा देख ले तो मरे अनी की गोद अभी छूची है कुछ हो जाए तो मरे और अब तो उन्हें शन्नो के ब्याह की दुश्चिंता भी घेरने लगे थी उसका ब्याह अपने सामने कर लेती तो मरती उनकी दुलारी बहु अम्मा पेट से है एक और पोते का मुह देख लेती तो मरती पीढी दर पीढी आसिसने के लिए वे हर बार मरना अस्थगित करती रहती कैसी सघन जीजी विशा उसे आजी का वो आक्रोस अस्मरन हो आया जब सन्नो के समय सफाई की बात उसने बड़ी जीजी से कहलवाई थी वे कुरुध शेरनी सी बिप्री थी कौनो चोरी छिनारा के आय जो दुलहिन पेट गिरवाले रोने पिटने के सम्मिली स्वर कुछ अधिक उचे हो उठे अनी की हिदायत उसे याद हुआई उसे नीचे होना चाहिए वो अब फुर्ती से बदन पर कुर्ता डाल कर नीचे उतर आया आंगन में जमघट किसी मजमेबाज के इर्द गिर्द जुड़ी भीर सा घेरा डाले हुए था अंदाजा हो गया आजी को बीच में लिटा रखा होगा उसे देख लोगों ने हटकर रास्ता दिया सांतोना के कतिपै बोल उसे लग्ष कर संबोधीत हुए गठरी ढकी सी आजी उनके पाओं के करीब अम्मा बैठी दिखी उनका पचाडे खाता रुदन उसे विचलित कर गया औरतों ने उन्हें संभाल रखा था उस पर निगाह पड़ते ही अम्मा रस्सा तुड़ाए गाय सी अर राकर बेताहाशा लिपट गई पहली बार भीड में अम्मा का नंगा चेहरा दिखा हमेशा ठुटी तक खिचे रहने बाले पल्ले में जब वे बहों के बीच आ बैठती ही तो लोग भरमा जाते कि सास कौन सी है और बहों कौन सी उसके सीने से लिपटी अम्मा दहाडे मार कर रो रही थी उसे महसूस हुआ कि अचानक उसके भीतर एक दबा ढखा सोता आवेक सा तूट पड़ा और गालों पर धारा सार बहता अम्मा के खिचडी बालों को बिगोने लगा अम्मा हिचकियों में बोले जा रही थी तूटे तूटे वाक्यों में जिया नहीं रही रे छोटू छाड़ी गई हमका अब हमका दुलहिन कही के को पुकारी रे दैया को हमार तीज त्योहार करी रे हमरे बरे नेग न्योच्छाबर धरी रे आज हम बुढ़ा गईन रे छोटू बुढ़ा गईन जब तक जिया च्छाह धरे बैठी रही हमका यही लागत रहे कि हम बहुरिया हन भले हमरे जवान जहिल बहु बिटवा नाती पनाती है दया सच ही तो कह रही है अम्मा वह सोचने लगा जब तक किसी बड़े का साया सिर्पर होता है आदमी छोटा ही बना रहता है जिस दिन वह साया नहीं रहता उसकी उम्र प्रॉड हो उटती है 42 साल की दुलहिन आज अम्मा रह गई है काकी, दादी, नानी, जेठानी, सास, मात्र वह कभी उनके इस एहसास को लेश मात्र भी महसूस नहीं कर पाया घर में 13 वी के बाद का अतिरिक्त सन्नाटा था उसने अम्मा को गहरी खोजती द्रिष्टी से ढूढ़ा अम्मा कहीं दिखाई नहीं थी नियुक्ती पत्र की खुसी सबसे पहले वह उनसे बाटना चाह रहा था और शायद वर्सो परांत वह कॉलेश से लोटकर सीधा अपने कमरे में ना जाकर आगन में खड़ा हुआ था उपर पहुचा तो छूटते ही अम्मा के विशय में पूछे बिना न रह सका अम्मा नहीं है घर पर शन्नो की बित्ते भर की चुटिया पर रिवन का कुंदा बनाती हुई अनी बोली अम्मा तो कानपूर चली गई है दोफर वाली बस से कानपूर क्यों एक आएक सूचना चोखाने वाली थी अम्मा कहीं निकलती जो नहीं अनी ने शन्नो को जा नीचे खेला की हिदायत दे कर बाहर फेज दिया उसके जूते खोलते ना खोलते हुए अनी ने बताया और जो बताया वह उसे अस्तर्द करने के लिए काफी था अम्मा पुस्पा जिजी के घर गई हुई है तीसरा महीना चल रहा है कह रही थी कि वहां किसी नर्सिंग होम में जाकर सफाई करवा लेगी यह भी कह रही थी कि उस समय छोटू की सला उन्हें इसलिए नागवार गुजडी थी तब वे जिया के रहते कभी अपने को बुढ़ा गया महसूस ही नहीं करती थी अब जवान जहिल बच्चों के सामने डुमका फुलाए घुमना बड़ा भद्धा लगेगा तो यह आप सुन रहते चित्रा मुद्गल जी द्वारा लिखी गई कहानी दुलहिं रेनू की आवाज में ऐसी अद्भुत कहानियों को सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें और हाँ कमेंट करके जरूर बताए कि आपको यह कहानी कैसी लगी थैंक यू